हेलो my dear friends, मैं विवेक कुमार रोजाना की तरह लेकर उपस्थित हूँ today current affairs GK MCQs. मेरे साथियों, आज है 31 मई और वार है रविवार। तो वार रविवार के करंट अफेयर को लेकर हम उपस्थित हैं हमारे YouTube channel UV competitions पर। साथियों, मेरे आज का करंट अफेयर शुरू करने से पहले बात करते हैं हम हमारे कल के क्वेश्चन ऑफ द डे की। उसका आंसर भी तो हमें बताना है ना आपको। तो कल का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे था कि हर साल 28 मई को विश्व स्तर पर वर्ल्ड हंगर डे मनाया जाता है। वर्ष 2019 के ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान मिला है? ऑप्शन ए बहत्तरवा, ऑप्शन बी इक्यानवेवा, ऑप्शन सी एक सौ दोवा और ऑप्शन डी एक सौ ग्यारहवा। मेरे साथियों, हर साल वर्ल्ड हंगर डे जो कि 28 मई को मनाया जाता है, यानी कि भुखमरी का दिवस है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत को 2019 में कौन सा स्थान मिला? 102वां स्थान, यानी कि राइट ऑप्शन अपना सी है। और यह स्थान भारत को नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान से भी पीछे मिला है। यह जो दिन है वर्ल्ड हंगर डे, इसको मनाए जाने का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य दुनिया भर में भुखमरी से ग्रस्त 820 मिलियन से अधिक लोगों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। और इस दिन को वर्ष 2011 के बाद से न केवल भुखमरी की बीमारी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए, बल्कि स्थायी उपक्रमों के माध्यम से भुखमरी और गरीबी को समाप्त करने के लिए मनाया जाता है। वर्तमान में कोरोना वायरस महामारी चल रही। इस कोरोना वायरस महामारी के दौरान विश्व स्तर पर भोजन पहुंचाने के लिए आउटरीच प्रदान करने की आवश्यकता और उन लोगों को बचाने के लिए सर्वोपरि के रूप में देखा जाता है जो इस महामारी से पहले ही असुरक्षित रहे हैं। साथियों, बात की जाए वर्ल्ड हंगर डे की, तो वर्ल्ड हंगर डे का इतिहास की बात करें तो world hunger day the hunger project द्वारा शुरू की गई एक पहल है, जिसे सबसे पहले कब मनाया गया था? वर्ष 2011 में, और शुरू किया गया था 2011 में। और इस साल भुखमरी से पूरी तरह से निपटने के लिए 10वें वार्षिक डब्ल्यू एस डी को चिन्हित किया गया है, यानी कि इस बार 10वीं बार मनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले हम बात करते हैं <clears throat> आज के मोटिवेशनल क्वोट की। तो मेरे प्यारे साथियों, कामयाब होने के लिए कई बार हमें जो है उसी से शुरुआत लेनी होती है। कामयाब होने के लिए कई बार हमें जो है उसी से शुरुआत कर लेनी होती है, भले तैयारी पूरी ना हो, क्योंकि यह इंतजार करने से काफ़ी बेहतर है।
तो इसी सोच के साथ, इसी इंतजार को ख़त्म करने के साथ हम शुरू करते हैं आज का हमारा करंट अफेयर्स जी के क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से। निम्नलिखित में से किसे ओलंपिक चैनल कमीशन का सदस्य चुना गया है? Option A Narendra Batra, option B Lalit Modi, option C Ashutosh Rana और ऑप्शन डी विनय पाठक। तो मेरे प्यारे साथियों, ओलंपिक चैनल कमीशन का सदस्य किसे चुना गया है? नरेंद्र बत्रा को। Option A right answer Narendra Batra. और नरेंद्र बत्रा की बात की जाए तो नरेंद्र बत्रा जो है वर्तमान में आईओए यानी कि इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष है। और इसके अलावा <clears throat> अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ यानी कि एफआईएच के भी प्रमुख हैं। साथियों, हम बात करेंगे ओलंपिक चैनल आयोग की। और ओलंपिक चैनल आयोग की बात की जाए तो ओलंपिक चैनल आयोग अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी कि आईओसी की बैठक, आईओसी के कार्यकारी बोर्ड और आईओसी के अध्यक्ष को सलाह देने का कार्य करता है और ओलंपिक चैनल को लॉन्च करने और इसके संचालन में भी मार्गदर्शन करता है। ओलंपिक चैनल आयोग जो है अपने प्रारंभिक लॉन्च चरण से अपने परिपक्व और स्थापित रूप के माध्यम से ओलंपिक चैनल की वृद्धि और विकास की सलाह देता है। आईओसी यानी कि ओलंपिक चैनल आयोग जो है उसका मुख्यालय कहाँ है? स्विट्जरलैंड के लॉजेन में। और इसके वर्तमान अध्यक्ष कौन है? थॉमस बाक। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या दो, निम्न में से किस देश की एचआईवी शोधकर्ता क्वारेसा अब्दुल करीम को क्रिस्टोफ मैरी एक्स पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Option A America, option B दक्षिणी सूडान, ऑप्शन सी दक्षिण अफ्रीका और ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। तो मेरे साथियों, एचआईवी शोधकर्ता क्वारेसा अब्दुल करीम जिसको कि क्रिस्टोफ मैरिएक्स पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, वो कहाँ की है? दक्षिण अफ्रीका की। ऑप्शन सी राइट आंसर, दक्षिण अफ्रीका। इनके बारे में थोड़ी सी बात की जाए तो क्वारेसा अब्दुल करीम ने डरबन स्थित centre for AIDS programme of research in South Africa, जिसकी कि वो वर्तमान में प्रमुख है, में अपने किए काम के लिए आधा मिलियन यूरो लगभग पाँच लाख इक्यावन हजार डॉलर का पुरस्कार जीता है। यह जो पुरस्कार है क्रिस्टोफ मैरिएक्स पुरस्कार फ्रांस में विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाने वाला शीर्ष पुरस्कारों में से एक है, जो कि क्वारेसा अब्दुल करीम को महिलाओं को विकसित करने, महिलाओं को बताने या महिलाओं को समझाने के लिए मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या तीन, हर साल अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस यानी कि इंटरनेशनल एवरेस्ट डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए तेईस मई को, ऑप्शन बी पच्चीस मई को, ऑप्शन सी सत्ताईस मई को और ऑप्शन डी उनतीस मई को। तो मेरे साथियों, अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट डे यानी कि इंटरनेशनल एवरेस्ट डे कब मनाया जाता है? उनतीस मई को। ऑप्शन डी राइट आंसर उनतीस मई को।
और इस दिन को मनाया क्यों जाता है? नेपाल के तेंजिंग नोर्गे और न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी ने माउंट पर पहली बार चढ़ाई की थी, जिसके बाद वह एवरेस्ट फतेह करने वाले पहले इंसान बने थे, तो इसलिए इंटरनेशनल एवरेस्ट डे मनाया जाता है। बात करें अंतर्राष्ट्रीय Everest day, international Everest day के इतिहास की, तो मेरे साथियों नेपाल ने साल 2008 में महान पर्वतारोही हिलेरी का निधन होने के बाद 29 मई को अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस के रूप में मनाए जाने का फैसला लिया, क्योंकि महान पर्वतारोही हिलेरी और उनके साथ हिलेरी का पूरा नाम एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे ने नोर्गे शेरपा द्वारा साल उन्नीस सौ तिरपन में माउंट एवरेस्ट पर पहली बार फतेह करने की स्मृति में हर साल 29 मई को यह दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या चार, निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री ने रोजगार सेतु नामक योजना शुरू करने की घोषणा की है? Option A Rajasthan, option B Madhya Pradesh, option C Gujarat, option D Uttar Pradesh. तो मेरे प्यारे साथियों, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने रोजगार सेतु घोषणा की है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान, मामा। तो मामा ने मध्य प्रदेश में रोजगार सेतु की घोषणा की है और रोजगार सेतु की घोषणा कोविड उन्नीस महामारी के कारण राज्य में वापस आने वाले कुशल श्रमिकों के लिए रोजगार को सुरक्षित करने में मदद करेगी। मध्य प्रदेश सरकार ने बेरोजगार प्रवासियों के लिए उनके कौशल से संबंधित क्षेत्र में नौकरियों की तलाश करने और पंजीकृत करने के लिए एक नए पोर्टल एमपी रोजगार सेतु पोर्टल भी शुरू किया है। साथियों, यह जो योजना है यह मध्य प्रदेश राज्य में शुरू की गई है, रोजगार सेतु योजना। और इस योजना में की बात की जाए तो इस योजना के लिए जो पात्रता है वो श्रमिक मध्य प्रदेश का स्थायी निवासी होना चाहिए, समग्र आईडी का कार्ड धारक यदि होना चाहिए और ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि क्या दी है? तीन जून अंतिम तिथि है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पांच, निम्न में से द इकाबॉग पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है जिसका इंटरनेट संस्करण जारी किया गया है? Option A J K Rowling, option B Emma Watson, option C Stephen King और option D Helena Bonham Carter. तो साथियों, द इकाबाग जो पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई है? जे के राउलिंग द्वारा। ऑप्शन ए राइट आंसर है जे के राउलिंग, इन्होंने ये पुस्तक लिखी है द इकाबॉग। साथियों, इस पुस्तक का इंटरनेट संस्करण जारी की गया किया गया है और यह जो पुस्तक है यह चिल्ड्रन। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छह, प्रसिद्ध व्यक्तित्व बेजान दारूवाला का निधन हुआ है और वह थे ऑप्शन ए अभिनेता, ऑप्शन बी गायक, ऑप्शन सी साहित्यकार और ऑप्शन डी ज्योतिष। तो साथियों, जो प्रसिद्ध साहित्यकार या ज्योतिष जो है बेजान दारूवाला का निधन हुआ है। तो बेजान दारूवाला क्या थे? ज्योतिष थे। ऑप्शन डी राइट आंसर है आपका, ज्योतिष। बेजान दारूवाला के बारे में बात की जाए तो बेजान दारूवाला जिनका कि नब्बे वर्ष की उम्र में निधन हुआ है और इनका निधन कहाँ पर हुआ है? गुजरात में अहमदाबाद के एक निजी अस्पताल में। साथियों, मशहूर ज्योतिष बेजान दारूवाला विभिन्न तकनीक के माध्यम से भविष्यवाणी किया करते थे और वह वैदिक ज्योतिष, न्यूमेरोलॉजी, हाथ देखना समेत कई तकनीकों के ज्ञाता थे और वह अक्सर बाजार के उतार चढ़ाव को लेकर भी भविष्यवाणी किया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सात, निम्न में से कितने वर्ष के इतिहास में पहली मोटो जीपी रेस रद्द कर दी गई है? ऑप्शन ए तीस वर्ष, ऑप्शन बी पचास वर्ष, ऑप्शन सी सत्तर वर्ष और ऑप्शन डी नब्बे वर्ष। तो साथियों, इस समय कोरोना वायरस महामारी चल रही है और कोरोना वायरस महामारी की वजह से पहली मोटो जीपी रेस सत्तर वर्ष के इतिहास में पहली बार रद्द की गई है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है सत्तर वर्ष, जो ब्रिटिश आइल्स में रेस नहीं होगी। इस रेस का आयोजन साल इस साल अट्ठाईस से तीस अगस्त के बीच होना था। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ और आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन कि निम्न में से भारत के किस राज्य में चौथा टाइगर रिजर्व बनाने के लिए प्रस्ताव तैयार किया गया है? Option A Rajasthan, option B Gujarat, option C Paschim Bengal और ऑप्शन डी उत्तराखंड। तो साथियों, किस भारत के किस राज्य में चौथा टाइगर रिजर्व बनाने की प्रस्ताव तैयार हुआ है? राजस्थान राज्य में। Option A right answer Rajasthan, क्योंकि जब टाइगर रिजर्व की बात आती है राजस्थान का नाम तो आता ही आता है। मैं भी एक राजस्थानी हूँ साथियों, कम से कम राजस्थान वाले तो मेरे को सब्सक्राइब कीजिए। राजस्थान में राज्य में जो चौथा टाइगर रिजर्व बनेगा कहाँ? बूंदी जिले में रामगढ़, हिंडोली, डाबी व कालंदा के जंगलों में। और इसके लिए प्रस्ताव मौजूदा जो विधानसभा सत्र है उसमें तैयार भेजा जाएगा। वर्तमान में राजस्थान राज्य के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं और जल्दी हमें एक नई सौगात मिलने वाली है राजस्थान राज्य के निवासियों को। मैं भी राजस्थानी हूं तो राजस्थान राज्य के निवासियों को जल्दी एक सौगात मिलने वाली है और वो सौगात किसकी मिलने वाली है? एक नए टाइगर रिजर्व की। तीन टाइगर रिजर्व पहले से ही है राजस्थान राज्य में। एक तो है सरिस्का बाघ परियोजना जो कि मेरा गृह राज्य जिला है, दूसरा है आपका रणथंभौर। साथियों, यदि था हमारा आज का करंट अफेयर्स जी के, और अब हम बात करते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि निम्न में से किसने फास्टैग, रुपये और यूपीआई को बढ़ावा और बेहतर बनाने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित चैट बॉक्स लॉन्च किया है? Option A NITI Aayog, option B भारतीय रिजर्व बैंक, ऑप्शन सी राष्ट्रीय पेमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया और ऑप्शन डी भारतीय स्टेट बैंक। और मेरे प्यारे साथियों, इस क्वेश्चन का आंसर आपको Comment box में देना है। हमें उम्मीद है कि आप हमारे क्वेश्चन का आंसर जरूर देंगे। साथियों, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक बटन पर क्लिक कीजिए।
और लाइक पर क्लिक करने के साथ साथ कमेंट जरूर करें। आपसे हमारी विनती है कि आपका हमारा कमेंट हमें मोटिवेशन देगा। और साथियों कमेंट और कुछ नहीं कर सकते तो, तो प्लीज़ जो क्वेश्चन ऑफ द डे है उसका आंसर ही दे दीजिए। गलती से ही सही नहीं पता तो गलती दे दीजिए, क्योंकि हम आपको आंसर भी बताएंगे नेक्स्ट डे के हमारे वीडियो में और आपको सब कुछ इसके बारे में जानने को मिलेगा। साथियों लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल UV Competitions. हम क्वालिटी पे विश्वास करते हैं, क्वांटिटी पे नहीं। तो प्लीज़ आपके लिए इम्पोर्टेंट बहुत कुछ है हमारे लिए। थैंक यू सो मच, धन्यवाद। मिलते हैं।